कोई भी मनुष्य जब संसार में आता है तो निश्चित ही उसकी पहली चाह ये होती कि अपने जाने के बाद भी इस संसार में अपने कदमों के निशान छोड़ के जाए। मेहनत भी पूरी करता हर मनुष्य, कोशिश भी पूरी करता, उसको चारों ओर से सहयोग भी पूरा मिलता, लेकिन उसके बावजूद हम सबका अनुभव है कि हजारों में एक, लाखों में एक महान हो पाता, हजारों में एक, लाखों में एक सफल हो पाता और लाखों में एक ऐतिहासिक पुरुष हो पाता। निश्चित ही ये बहुत बड़ी असफलता है मनुष्य की, लेकिन ऐसा क्यों? क्या कभी किसी ने इस तरह सोचा कि ऐसा क्यों? कोशिश हर कोई करता, चाहता हर कोई, उसके बावजूद क्यों लाखों में एक महान बनता, बाकी सब क्यों असफल हो जाते? थोड़ा सा हम इतिहास उठा के नहीं देखते। मनुष्य जाति का इतिहास चिल्ला चिल्ला के कह रहा है कि जितने भी सफल और महान लोग हैं, जितने भी ऐतिहासिक पुरुष हैं, जितने भी ऐतिहासिक व्यक्ति हैं, चाहे वो किसी भी क्षेत्र के हों, सब में एक चीज समान है, सब में एक चीज कॉमन है कि सबके सब क्रिएटिव है बिना अपवाद के। आज के बाद थोड़ा सा गौर करना आप, क्योंकि हमारी इच्छा से, मनुष्य की कोशिश से या मनुष्य की शिक्षा से कोई मनुष्य महान या सफल नहीं हो रहा। जो भी महान और सफल है, बिना किसी अपवाद के मैं कह रहा हूं, एक भी आदमी ऐसा नहीं है जो क्रिएटिव न हो और सफल हो, और एक भी आदमी ऐसा नहीं है कि जो क्रिएटिव हो और असफल हो। बड़े अच्छे समझ लेना कि Creativity का सीधा ताल्लुक मनुष्य की महानता से है। अगर हम कहते हैं कि एडिसन सफल है, आइंस्टाइन, न्यूटन, राइट ब्रदर्स या कोई भी, तो सफल क्यों है? क्योंकि उन्होंने नया कुछ खोजा है, नया कुछ सोचा है और नया कुछ इस दुनिया को दिया है। दूसरा कोई कारण नहीं है उनकी महानता में। उनकी महानता की खूबी ही एक कि उन्होंने कुछ क्रिएट किया है। बड़े अच्छे से समझ लेना।
कोई भी कलाकार हो तो वो सफल क्यों है? या तो नई कविताएं बनाता, नया साहित्य लिखता, नई गजलें लिखता, नई धुनें बनाता या नए तरीके से गाता, इसलिए वो सफल है। कोई भी व्यवसायी हो, चाहे बिल गेट्स हो, अंबानी हो, स्टीव जॉब्स हो, वॉल्ट डिज्नी हो, कोई भी हो, अगर कोई भी बिजनेसमैन Successful है तो उसका एकमात्र कारण है कि वो क्रिएटिव है, कुछ नया बना रहा, कुछ नया दे रहा, कुछ नया सोच रहा। तीसरा कोई कारण व्यवसाय में भी सफल होने का नहीं है। ये बात हर कोई अच्छे से अपने दिमाग में बिठा लेना। इसलिए मैंने कहा कि क्षेत्र चाहे कोई भी हो, महान बनना हर कोई चाहता, ऐतिहासिक बनना हर कोई चाहता, लेकिन इस बात को भूल जाता कि जो व्यक्ति क्रिएटिव नहीं, जो अपने भीतर Creativity नहीं जगा सकता, वो कभी ना तो ऐतिहासिक हो सकता, न महान हो सकता, न सफल हो सकता। धर्म के क्षेत्र में भी आप जिनको भी याद करते हैं, जिनको भगवान कहते हैं, वो सबके सब और कुछ नहीं, सिर्फ क्रिएटिव हैं। बड़े अच्छे से समझ लेना। अगर क्राइस्ट को हम लोग याद करते, अगर क्राइस्ट की इतनी चर्चा है तो इसलिए कि वे यहूदी घर में पैदा हुए। उस समय यहूदी धर्म था, यहूदी धर्म को ठुकराया, यहूदी पाखंड को ठुकराया और यहूदियों के खिलाफ खड़े हो गए, और कोई कारण नहीं है। अगर वे भी यहूदी बने रहते तो करोड़ों यहूदी पैदा हुए और चले गए, कोई याद नहीं करता है। बड़े अच्छे समझ लेना, Creativity एकमात्र बेस है, फील्ड कोई भी हो। अगर आप बुद्ध और महावीर को याद करते तो उसका भी कारण बड़ा साफ है। दोनों हिंदू घर में पैदा हुए, दोनों ने हिंदू परंपराएं ठुकराई, हिंदू पाखंड के खिलाफ खड़े हो गए और जीवन पर हिंदू धर्म के खिलाफ बोला और एक नई बात दी, एक नई सोच दी, एक नया विचार दिया, एक नया ज्ञान दिया। अगर कृष्ण को याद करते तो इसीलिए याद करते कि सारे शास्त्रों के विरुद्ध, सारे शास्त्रों से अलग एक महान गीता उन्होंने कही। तो ये छोटी सी बात आप अपने जहन में बिठा लें कि महान बनना, ऐतिहासिक बनना यह आपका जन्मसिद्ध अधिकार है। इस दुनिया में आए हैं तो साठ अस्सी साल के लिए थोड़ी आए हैं, निश्चित ही कुछ ऐसा काम करने आए हैं कि हजारों वर्ष बाद, लाखों वर्ष बाद भी हमारे निशान रहे, हमारे काम के निशान रहे। ये कर्तव्य भी है और अधिकार भी। लेकिन चूंकि मनुष्य Creativity को छोड़कर महान बनने हेतु, सफल बनने हेतु, ऐतिहासिक बनने हेतु दूसरे तमाम ट्राई कर लेता और वे सब उसे असफलता की ओर ले जा रहे। अब ये सीधी सी बात मैंने आपसे कही, मुझे नहीं लगता कि छोटी सी बात समझने में किसी को भी तकलीफ आई हो कि जब तक मनुष्य क्रिएटिव नहीं तब तक वो सफल भी नहीं, ऐतिहासिक भी नहीं और महान भी नहीं।